हलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे चैनल यूपी एक्जाम क्रिजर में दोस्तो आज के वीडियो में हम 21 नमबर और 22 नमबर से उत्तर प्रदेश करेंट अफेर के जितने भी इंपोर्टेंट कुशन बन सकते हैं वह हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे और हार ये कुशन से लिंक आपको वीडियो के डिसक्रप्शन में मिल जाएगी तो वहां से आप टेलिग्राम चैनल को जोईन कीजिए और उसके बाद सारी वीडियो की पीडियाफ डाउनलोड कर सकते हैं तो चलिए आज को वीडियो स्टार्ट करते हैं ये है पहला कुश्यन उत्तर प्रदेश की लखनव में किस नदी पर प्रदेश का पहला फ्लोटिंग स्टेशन बनने जा रहा है ओप्सन नमबर A है गोमती नदी, B है यमुना नदी, C है सर्यू नदी और D है नर्मदा नदी तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ओप्सन नमबर A गोमती नदी तो उत्तर प्रदेशन जो है वो गोमती नदी पर बनने जा रहा है चलिए इसके बारे में डेटेल में देखते हैं नदियों में प्रदूशन फैलाने वालों पर अब तैरती नजर रहेगी इसके लिए प्रदेश का पहला फ्लोटिंग स्टेशन लखनव में बनने जा रहा है 23 गंटे 7 दिन नदियों के जल की गुरवत्ता की जाच हो सकेगी अगला पॉइंट है यह है फ्लोटिंग स्टेशन सोलर पावर से चलेंगे इनके लिए बिजली की कोई जरूरत नहीं होगी छोटे आकार के इस सैयंत्र की खास्यत या है कि इसे किसी भी नदी या नाले में कभी भी लगाया जा सकता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना भी आसान है तो देखिए ये जो सैयंत्र है फ्लोटिंग स्टेशन ये नदीयों की जो जल है उसकी गुलवत्ता की जांच करेंगे और ये 24 घंटे सक्री रूप से चालू रहेंगे और ये जो हैं लाइट से नहीं चलेंगे यानि कि ये विजली से नहीं चलेंगे ये जो है सोलर पावर से चलेंगे सूला प्रावर से ये चलेंगे और इसमें बिजली की भी कोई जरूरत नहीं बढ़ेगे ठीक है दोस्तों अगला कुश्यन देखते हैं देश की सबसे बड़ी अमरूद नरसरी उत्तर प्रदेश के किस सहर में स्थाफित होगी अफसन नमबर A है प्रियाग राज, B है कानपुर, C है वाराण सी और D है मतुरा तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है अफसन नमबर A प्रियाग राज तो देश की सबसे बड़ी अमरूद नरसरी उत्तर प्रदेश के प्रियाग राज में स्थाफित की जाएगी चलिए देखतें इसके बारे में भारत में अमरूद की सबसे बड़ी पौद साला प्रियाग राज में बनेगी इसी पौद साला से देश के अन्यराजियों में अमरूद के पौदे तो जाएंगे ही विदेसों में भी भेजे जाएंगे पौद साला बनाने के लिए सैदाबाद में 28 बीगा जमीन की 25 पूरी कर ली गई है यहां सोध लेब के साथ किसानों के लिए रात्री विस्तराम की भी विवस्तार रहेगी इसका नर्मार इसराइल की तकनीक से किया जाएगा अगला पौइंट है सैदाबाद में बनने वाली अमरूद की नर्सरी में मदर प्लांट भी लगाया जाएगा ऐसी तकनीक अपनाई जाएगी कि की टाडू किसी प्रकार का रोग इन्हें ग्रसित ना कर सके तो दोस्तों ये जो अमरूद की नर्सरी है ये 28 बिगा जमीन पर बनाई जाएगी और इसके साथ साथ यहाँ पर एक लैब भी इस्ताफित की जाएगी और उसके साथ साथ किसानों के लिए रात्री विस्राम की भी विवस्ता रहेगी और इसका निर्माड जो है वो इजराइल की तकनीक से किया जाएगा और ये कहाँ पर बनेगी तो ये सैदाबाद में बनेगी प्रियागराज में और इसमें क्या किया जाएगा एक मदर प्लंड भी लगाया जाएगा जिससे कि किसी भी प्रकार का कीटाडू या रोग हिना किरसित ना कर सके अगला पॉइंट देखिए यह पौदसाला नई टेकनिलोजी से भरपूर रहेगी इसकी लागत दस करोड से अधिक होगी अमरूद की नई वेराइटी पर सोध करने के लिए लेब भी बनाए जाएंगे तो देखिए इसकी जो लागत है वो दस करोड से अधिक रहेगी और लेब के बारे में हमना आपको बताया है कि इसके लिए लेब भी मनाए जाएंगे जैसे की अमरूद की नई नई वेराइटी पर सोध किया जा सके चलिए अगला कुश्य देखते है सामुदाएक सोचाला अभियान के तहट गुजरात और उत्तर प्रदेश को सर्वस्रेश्ट प्रदर्सन वाले राज्यों का पुरुसकार मिला है इसमें उत्तर प्रदेश के किन जिलों को सर्वस्रेश्ट प्रदर्सन के लिए चुना गया है तो अप्सन नमबर A है बरेली प्रियागराज B है लखनव और वाराणसी C है हमीरपूर जहासी और D है गुरकपूर खानपूर तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है उप्सन नमबर A बरेली प्रियागराज तो अभी हाल ही में सामुदाएक सोचाला अभियान के तहट गुजरात को और उत्तर प्रदेश को सर्वस्रेश्ट राज्यों का प्रुसकार दिया गया है और इसमें उत्तर प्रदेश के दो जिले जो हैं वो सर्वसेष्ट प्रदर्सन के लिए चुने गए हैं कौन-कौन से हैं बरेली और प्रियागराज चलिए इसके बारे में थोड़ा देखते हैं केंदर सरकार ने स्वक्ष सुन्दर सामुदाइक सोचाला अभियान और गंदगी मुक्त भारत तीन में सन सुरू किये थे सामुदाइक सोचाला स्रेणी के तहत गुजरात ने पहला इस्थान प्राप्त किया है सामुदाइक सोचाला अभियान के तहत गुजरात और उत्तर प्रदेश को सर्व स्रेष्ट प्रदर्शन वाले राज्यों का पुरुसकार मिला। यूपी के बरेली और प्रियाग राज को सर्व स्रेष्ट प्रदर्शन करने वाले जिलों का पुरुसकार मिला। चलिए अगला A है 73 प्रतिसत B है 75 प्रतिसत C है 80 प्रतिसत और D है 85 प्रतिसत तो इसका जो correct answer है वो है option number A 73 प्रतिसत अब चलिए इसके बारे में detail में देखते हैं तो देखिए अभी हाल ही में एक report आई है जिसके अनुसार उत्तर प्रतिस की जो साक्षरता दर है वो 73 प्रतिसत है अब चलिए देखते हैं पहले स्थान पर कौन सा राजे रहा है तो भारत के राजियों की बात करें तो साक्षरता को लेकर देश में सबसे अच्छा प्रदर्सन केरल का है दक्षडी राज्य केरल में 96.2 फीसदी लोग साक्षर है तो केरल यहां पर पहले इस्थान पर रहा है और उसकी साक्षरता दर जो है वो 96.2 प्रतिसत रही है अंद्परदेश देश का सबसे फिसड़ी राज्य है जहां साक्षर लोगों की संक्या देखिए केरल जो है वो फश्ट स्थान पर आया है और सबसे लाश्ट में जो आया है वो आया है आंद्र प्रदेश और इसकी साक्षरता दर रही है 66.4 प्रतिसद उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर 73 फिस्दी है अब केरल पहले स्थान पर है तो दूसरे स्थान पर कौन सा राजर रहा है तो देखिए केरल के बाद दिल्ली 88.7 फिस्दी साक्षरता दर के साथ दूसरे स्थान पर है उत्तरा खंड 87.6 फिस्दी के साथ तीसरे स्थान पर है तो ये करम से तीन स्थान हो गए पहले स्थान प पर तैयार की है देश में पुरस साक्ष़तादर महलाओं की अबिच्छा ज़्यादा बेटर है यहां 84.7% पुरसों की मुकाबले में 70.3% महलाओं ही साक्षर हैं तो देखे अगर पूरे देश की बात की जाए तो यहां पर पुरसों की जो साक्ष़तादर है वो 84.7% है जब क कि महलाओं की सक्षरता दर 70.3% है और यह जो रिपोर्ट है वो 2000 जुलाई 2017 से जून 2018 के आगणों पर आधारित है अगला कुश्चन देखते हैं तो दोस्तो ये थे 19 नॉवंबर और 20 नॉवंबर की उत्तर प्रदेश करंट रफिर के कुश्चन अब ये देखते हैं पिछले विडियो का कुश्चन जो कि हमने आपसे पूँचा था तो कई स्टूडेंट ने इसके सही जवाब दिये और मैं सबसे कहता हूं कि आपसे जो भी कुश्चन पूँचा जाए तो आप उसका जवाब जरूर दिया करो तो इसका अंसर देख लेते हैं तो कुश्चन था भार डिसंबर में सुरू होने वाला उत्तर प्रदेश का तीसरा चुडिया घर किस सहर में इस्तेत है इसका ओप्सन नमबर A है बरेली, B है प्रियागराज, C है गुरफपुर्ग, D है वारारसी तो इस कुश्चन का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है और आप इसका जवाब जरू दीजिए तो वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर कीजिए और अगर चेनल पर नए हैं तो चेनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थैंक यू